बुजन कटाना चौन देओ, मोटापा कटाना चौन देओ, पर की करिए, खान देओ पर कंट्रोल ही नहीं होंदा, की तो अनु भी बार-बार जो है पुख लग दीए, थोड़े ही समय देविच बहुत कुछ खाले नेओ, चाह के भी खान दीस आदते कंट्रोल हो ही नहीं पा किसी खास इटिंग डिसॉडर देशिकारता नहीं हो, जो मैं अगला शुरू विच्टानु कहीं है, कि थोड़ी थोड़ी देर बाद कुछ खान दा मन करदा रहन दा, सिर्फ मन नहीं करदा, खान देवी रहन देओ, इवन कर देओ, लुक लुक पे भी अगर कुछ खाना प कि ये कहियां देवीच इटिंग डिसॉडर पाया जान दा है, ते एही में वजा रीजन बान जान दा है, मुठापे दा, स्वागते जी सारें दा, मैं हां हर जोड कौर ते आज इस खास टॉपिक देओ पर गल करांगे, पर उस तो पहला, जेकर हले तुसी मेरे फेस्बुक पेज नूँ फॉलो नहीं किता है, तो फॉलो कार दो, यूट्यूब चानल, हल्थ अडवाइस, विधर जोड कौर नूँ सब्सक्राइब नहीं किता होया है, तो फट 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 सब्सक्राइब भी कार लो, तुसे मैंनो इंस्टर्ग्राम थे, भी फॉलो कार साग दियो, त इस तो आसी छुटकारा की में पासाग दियां, क्योंकि जिना नूँ भी ये इटिंग डिसॉर्डर है, वो इस इटिंग डिसॉर्डर तो अगर चुटकारा पारंगे, ता होता आप भी उन्हादा कटना शुरू हो जाएगा, क्योंकि ए तो तुसे खुद देखो, जो जो म कुछ खान दे जा रहे हो, ता कोई ना कोई मजाग देविच गल कार देंदा, भी खान दे पीन दे कार देंदा, ता खावांगे ही, तो देखो इत्यान रखो, कि तो आड़ा खान पीन दा शौंक, जो है कि ते कोई इटिंग डिसॉर्डर ता नहीं बान रहे है, स्पेशली जो मैं गल कार रहे है, बिंज इटिंग डिसॉर्डर दी, तो इस ने विच जो मैं शुरॉत विच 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 गलां कार चुकी है, सिम्टम जही ने, कि चाह के भी खान पीन दे कंट्रोल हो ही नहीं पान दा है, और चोरी छुपके भी अगर खाना पर भीता जी करना बस कुछ खा लेगी, तो मैं सिद्धा उन विजन से आऊंगी कि आखिरेट डिसॉर्डर हो क्यों जाना है, और आप इससे चुटकारा की में पाना है, देखो सब तो पहली काले है, जी मैं आजकल असी गल करी, किसी ना किसी नूँ, कोई ना कोई गल करके स्ट्रेस होया रह खुद नूँ गुड फील करन दे लई, आसी कई वर खान पीन दिया, आदता मल साड़ा रुजान बहुत जादा हो जाना है, और मूड खराब होया है, तक इसी एक पर्टिकुलर चीज देना साड़ा लिंक ऐसा बन जाना है, कि मूड खराब है, या आसी फिर बाहर चले आँगी कि जरूर समझ लो किन्ने टाइम दे विच तुसी कंटीनू इस आरत विच चाल रहे होता, तुसी मान लो कि तुसी वी बिंच इटिंग डिसॉर्डर दा शिकार हो चुके हो, तकरीब ना का अगर आपा तिन महिनया दा अंदाजा लगा के देखिए, तिन महिनया व बहुत जादी चीजा खाई जा रहे हो, हलाके खान तो बात आनो मान लो कि तुसी वी बिंच इटिंग डिसॉर्डर दे शिकार हो रहे हो, और करना किया इस दिलाई, देखो, अगर एता हले थोड़ा जा कंट्रोल कार पा रहे हो, कुछ जादा समा नहीं होया है, अज़े है आपनो सब तो पहला किसी होर आधिता दे विच जो है जरूर पाओ जिमें कि अगर तानो stress फिल हो रहे है, anxiety है, या कुछ भी अगर ऐसी कुडियां दी गाल करिये ना, eating behaviors कारके भी उना विचे problem हो जान दी है, eating behaviors दे विचे अगर आपा गाल करिये कि कहिया नहीं होना है, बे तो इसी बहुत कुछ खाणा शुरू कार देने हैं और एक दे कदे वाली आदत फिर हमेशा देले बान जान दी है, फिर साड़ा बेड कटन दी था आते, वददा जान द है, और जेहा वददा है कि वापस ले आंद ले मेहनत बहुत जादा लाग दी है, तो उस मेहनत तो भ जान कबरान लाग जान दा है, तो इथे तुसी करना किया, देखो, पहला ते यह त्यान जरूर दो, जादवी तानो पुख लगे, पहली तेगाल जमें साड़े दिन दे मेन, तिन मील हुं देने, तो उसे विचकार तुसी थोड़ा बहुता कुछ जरूर ले सादे, जमें स तुसी सारे मिठा लवना शुरू कार देने, क्योंकि कर्वोहाईड्रेट जी कमी हो जान दी थे जयदो, जरो क मिठा मंग दिया, जरो जो एमनदे, ज्यमें सा दो बहुता खास कादे लेगा जैंल साथियों, ज़िए तो इपनारी सितनरा मिठास, और जय कोई, थे मिठी च जो मैं गल का चुकी है, breakfast, lunch, dinner, जड़े साड़े, तिन मील ने इनना दे विचकार, कंटे, डेड़ कंटे बात, उसी कुछ ना कुछ जो मैं गल कीती, salads लो, fruits लो, healthy snacks लो, जहाथ आनो अपनी आदत बनानी पहेगी तांकि कदी भी एकदम एननी ज़ादा पुखना लगे कि तो आदे तो control ना होए, दूसरा, जद कदी ज़ादा पुखला रही है, या binge eating ना मन हो रहे है, तुसी आपने आपनो किसी होर, hobby वाल जुरूर, involve करके रखो, चाहे तो आदे पढ़ाई है, चाहे तो आदे वाक करना होए, चाहे डांस करना होए, चाहे पेंटिंग करना है, कु easy to eat, ready to eat अपा जिना नो कहा दे नहीं है, या पाकिंग वाली चीज़ां कहा दे नहीं है, चिप्स है, कुछ भी ऐसी चीज़ां बहुत जादा कार्दे विच लिया के नहीं रखने चाहे दिया, जोदो पईया होनी है, चीज़ां कार्दे विच तो मन की दिमाग दे विच ब ना ले आके रखो, इस तो इलावा तुसी जो है, अपने सालेड दे विच वेजिटेबल्स अलग लग तरह दिया जरूर ले आके रखो, तांकि ज़ग लगे भी ताडे माइंड वीच, माइंड जदो लबदा है कि मैं की खामा ताडे माइंड विच आवे कि फ्रिज दे व लेकिन जिस केस से मैं गलगरा, बहुत जादा ही आदत बन चुकी है, जिसे नाल के तो आड़ा वेट गेंड भी बहुत ही जादा हो चुकी है, चाहके भी तुसे कोई चीज कंट्रोल नहीं कार पा रहे हो, ताथ आनू तुरंत ही एक अच्छे डाइटीशन दी या फिर एक जादा से खान दे जावाँगे, उननी ही जादा कैलरी साथी वाड़ी भी चिकटी हों दी जाएगी, ता सिर्फ मोटापा ही नहीं, वो होर भी टे सारे हेल्थ इशूस सानू मिलन ही वाले ने जिना, तो ज़रूर अगर तुसी भी खान पीन दिया इना आदता दे, शिकार ह हो चुके हो ता अपने आपनों एना सोचो कि ऐसा सिर्फ खाई रहा एक इटिंग डिसॉडर है, तो इस डिसॉडर नों सही करन दे लेई, आज तो ही आपने उपर काम करना शुरू कर दो, कदी भी परेशान होगो, खान पीन दी बजाए, आपने किसी खाज नाल गलबात कर और अगर तो आड़ी फैमिली वीच किसे परसन हो, तुसी आपने देख रहे हो कि बार बार कुछ ना कुछ है खा रहा है, या लुक लुक के खा रहा है, क्योंकि बिस्केट्स पाए होंदे नमकीन पाए होंदे है, थोड़ी थोड़ी देर बाद अगर कुछ खानदा जा र रखे और हां, स्ट्रेस और अंजाइटी ये सब्तो में कारण ने विंज इटिंग डिसॉर्डर देवीच, सो इंजाइटी ये स्ट्रेस है, परेशानी है, तक उसी जरूर उज़े लई, मैं बार-बार कहनी है गल के, फैमिली एक दुज़े दा सपोर्ट सिस्टम होना चाह देव, बिंज इटिंग डिसॉर्डर तो बचया जा सकता है, और तुसी भी अपनी हल्दी लाइफ बिटा सकते हो, और जरूर इना गल्ला देव पर भी त्यान रखो, वीडियो आज भी चंगी लगी है, तैस नो लाइक और शेर जरूर कार देना, पेज नो हले तब फॉलो हुल